आज आपके साथ ना शेयर कर रही हूँ 10 मिनट में बनने वाली कुरकुरी मज़ेदार जलेबी। और इन जलेबियों को बनाने के लिए ना आपको आटे की, सूजी की, मैदे की, इन सब की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। 10 मिनट क्या उससे भी कम समय में आपकी मज़ेदार जो है रसीली जो हमारी जलेबियाँ होती हैं ना वो बन करके तैयार हो जाएंगी। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ये बिल्कुल मार्केट जैसी हैं, देख सकते हैं आप, अंदर से जैसे खोखली सी होती है ना बिल्कुल वैसे ही, और अंदर तक बिल्कुल रसा गया इसमें। तो चलिए शुरू करते हैं रसेदार मज़ेदार <laughs> जलेबियाँ बनाना। इसके लिए देखिए ये मैंने 150 ग्राम के करीब ये चीनी है, इसको ले लिया है और इसे मैंने एक सॉस पैन में डाल दिया है। और अगर आप इसे कटोरी से ना, नापेंगे ना तो एक कटोरी आपने चीनी लेनी है और उसका आधा कटोरी आपने पानी डालना है। तो ये लगभग 75 एम एल के करीब हम इसमें पानी डाल देंगे। अब भाई जैसे कि हम नॉर्मली चाशनी बनाते हैं ठीक वैसे ही इसकी चाशनी बनानी है, लेकिन एक तार या दो तार की नहीं बनानी है। जैसे कि हमेशा जब भी आप इमरती बनाओ, जलेबी बनाओ, रसगुल्ले बनाओ, इन सब के लिए कभी भी तार वाली चाशनी नहीं चाहिए होती है। तो भाई इसके लिए कैसी चाशनी चाहिए मैं आपको डिटेल में बताऊंगी, जिससे कि आपकी जलेबियाँ अंदर से एकदम रसेदार बनेंगी, खूब रसा पिएंगी। तो इसके लिए आपको करना क्या है कि जैसे ही आपकी चीनी घुल जाए आप 2 से 3 मिनट के लिए आप इसे पका लें और धीमी आंच पे पकाएं 2 से 3 मिनट के लिए, मीडियम या हाई फ्लेम पे नहीं, नहीं तो चाशनी बन जाएगी। और इसके बाद इसे आप थोड़ा सा ड्रॉप जो है निकाल करके देखिए। अब देख करके ये चेक करना है कि आपको इसे छूने पर ना थोड़ा सा ठंडा कर लेना, गर्म मत मत छू लेना। थोड़ा सा ठंडा करने का जैसे छू कर देखिए आपको ऑयल जैसा फील होगा, ऐसा लगेगा कि आप ऑयल टच कर रहे हो। तो जब हम ऑयल छूते हैं तो कैसे एक अजीब चिपचिपा सा लगता है ना, ठीक वैसे ही लगेगा। तार वगैरह बिल्कुल नहीं बनाएंगे। और ये जो हमारी शुगर सिरप है जलेबी के लिए, ये बन करके बिल्कुल तैयार हो गया है। तो बस गैस को बंद कर देंगे और इसे आप साइड में ढक करके रखिए ताकि ये हल्का गर्म बना रहे। तो कोशिश कीजिएगा कि ये हल्का गर्म बना रहे, नहीं तो जब आप जलेबियाँ डालें तो इसे गर्म कर लीजिएगा। आज हम बनाने वाले हैं ब्रेड से जलेबियाँ। तो करना क्या है, इसके लिए हमें वाइट वाली ब्रेड लेना है, ब्राउन वाली ब्रेड नहीं लेना है, नहीं तो जलेबियों का कलर अजीब हो जाएगा। और ये जो अ, ज-, अ, किनारे होते हैं ना ब्रेड के, इन्हें हमें हटा देना है। तो देखिए मैंने नॉर्मल ब्रेड लिया है, कोई सैंडविच ब्रेड वगैरह नहीं लिया है। तो इस तरीके से आप 20 रुपये वाला या 15 रुपये वाला जो भी पैकेट आपको ब्रेड का मिल जाए, आप पूरा ब्रेड का पैकेट इस्तेमाल कीजिए। और जो साइड निकाले हैं ना उसका आराम से आप क्या बना लेंगे, ब्रेड क्रम्ब, जिसको आप नाश्ते बनाने में यूज़ कीजिएगा। और इस तरीके से साइड्स निकालने के बाद हम इसे एक जार में डाल देंगे। तो थोड़ा बड़ा जार लीजिए, उसमें तोड़ करके आप ऐसे ब्रेड को डाल दीजिए। अच्छा, इसके लिए एक और ख़ास चीज़ है कि अगर आपको ये बनाना है, और कई बार ऐसे होता नहीं है कि ब्रेड फ्रिज में रखी हुई काफ़ी बासी हो जाती है, तो आप इसे आराम से बासी ब्रेड से भी बना सकते हो। ताज़ी ब्रेड हो, बासी ब्रेड हो, कोई भी ब्रेड हो, आराम से बना सकते हो। अब इसमें हम धीरे-धीरे करके दूध जो है डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेंगे। तो एकदम से सारा दूध मत डाल दीजिएगा कि सारे ब्रेड डाल दिया और फिर ढेर सारा दूध डाल दिया और बैटर एकदम पतला हो जाए, ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा। आप धीरे-धीरे कैप खोलते खोलते ब्रेड ऐड कीजिए, दूध ऐड कीजिए और इसका पेस्ट बना लीजिए।
फ़िलहाल के लिए आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा बढ़िया इसका पेस्ट बन गया है। अब ये जो ब्रेड है वो मैदे से बनती है तो मैदा ऑलरेडी है, इसमें खमीर डला रहता है तो हमारी जलेबी के लिए जो खमीर हम दही डाल के डालते हैं ना वो भी है इसमें। तो कुछ भी नहीं डालना है इसमें, बस इसी तरीके से हम धीरे धीरे इसमें क्या करेंगे, दूध ही ऐड करेंगे। और इसका जो कंसिस्टेंसी है वो जैसे जलेबी बनाने की नॉर्मल कंसिस्टेंसी होती है ना, ठीक वैसे ही रख लेंगे। अब यहाँ पे एक ध्यान में देने वाली बात है जो आपको बिल्कुल ध्यान रखनी है, वो ध्यान में रखने वाली बात ये है कि आपको इसमें जो दूध डालना है ना वो रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए और पका हुआ दूध होना चाहिए, ठीक है, मतलब कच्चा दूध मत डाल देना। और इसमें हम डाल देंगे ये थोड़ा सा ऑरेंज food कलर, ये मैंने डाल दिया इसमें, बहुत ही बढ़िया इसका कलर आ जाएगा। अभी मुझे लग रहा है थोड़ा सा लाइट है तो थोड़ा सा कलर हम इसमें और ऐड करेंगे। और इस बैटर में कुछ भी मिलाने की ज़रूरत नहीं है, हमारा जलेबी का जो बैटर है ना, instant jalebi का, ये बन करके तैयार हो गया है। देखिए इस तरीके से इसकी कंसिस्टेंसी होगी। जब आप इसे गिरा कर देखेंगे तो ये थोड़ा सा फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में गिरेगा, लेकिन लिक्विड ही नहीं होगा। अगर बहुत ज़्यादा लिक्विड होगा ना तो क्या होगा कि आपकी जो जलेबियाँ हैं वो पैन में डालते एकदम फैल जाएंगी। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है कि इसे लिक्विड कर लें। बैटर देखिए बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुका है। अब इस तरीके से जलेबी मेकर जो है मार्केट में मिलता है, आपके पास भी डिब्बा डिब्बी ज़रूर पड़े होंगे <laughs> तो आप उसमें बना लीजिए, नहीं तो ये पाइपिंग बैग तो हमेशा हर जगह होता ही है, बहुत सस्ता मिलता है, एक दो रुपये का ये पाइपिंग बैग होता है। इसमें फटाफट से बनाइए और फेंक दीजिए। सबसे खास बात यही होती है, मतलब अगर कपड़े वगैरह में बनाओ ना, जैसे कि हलवाई बनाते हैं तो फिर उस कपड़े को धो, फिर कपड़े को धूड़ो, उसमें छेद करो, ये सब चक्कर नहीं करना है। आराम से बॉटल में या फिर पाइपिंग बैग में बना लो। अब यहाँ पे दो तरीके आप देखिए, यहाँ पर मेरा जो तेल है ना वो मीडियम हॉट से थोड़ा कम है, मतलब बहुत ज़्यादा हॉट नहीं है ऑयल। तो यहाँ पे कैसी जलेबियाँ बन करके तैयार होंगी वो मैं आपको बताऊंगी, और जब हम एकदम हॉट हॉट ऑयल कर लेंगे ना फिर कैसी जलेबियाँ बनेंगी तो वो भी देखने को मिलेगा आपको। तो यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से ये जो जलेबियाँ हैं ये बन रही हैं। ये एकदम पतली जलेबियाँ बनेंगी और लेकिन क्रिस्पी खूब रहेंगी, लेकिन एकदम पतली रहेंगी, इसमें कोई अंदर जाली वगैरह खास नहीं पड़ी होगी। तो अगर आपका जो ऑयल है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छा गर्म नहीं हुआ है तो इस तरीके से जलेबियाँ बन करके तैयार होंगी। अब मैं आगे इसी वीडियो में आपको बताऊंगी उसी बैटर से सिर्फ हम क्या करेंगे कि ये जो तेल का टेम्परेचर है उसे बढ़ा देंगे और फिर कितनी मज़ेदार जलेबियाँ बनती हैं वो भी आप देखिए। तो अभी देख सकते हैं तेल अच्छा गर्म हो चुका है। जैसे ही मैंने बैटर डाला सारी जलेबियाँ ऊपर फूल करके आ गई हैं। तो इतना गर्म अगर आपका तेल होगा ना तो एकदम परफेक्ट आपकी जो जलेबियाँ हैं वो बनेंगी। आप कलछुल की मदद से आप इसे जो है अच्छी तरीके से पलट दीजिए। सिकने में बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगता है, आराम से, मतलब आप समझिए आधे मिनट से भी कम समय में ये सिक जाती है एक तरफ से और दूसरी तरफ से सेकने में एक मिनट बहुत हो गया इसके लिए। तो बस ये देखिए लाजवाब आपकी जो जलेबी है ना ये बन गई हैं। बस अब इसे निकालिए और फ़ौरन आप इसे डाल दीजिए कहाँ पर, चाशनी पर। चाशनी में डाल दीजिए ताकि फटाफट से चाशनी को पी ले। और ऐसा नहीं है कि चाशनी में डाल के छोड़ना है, चाशनी में डालना है, 30 सेकंड के लिए मिलाना है और फिर आराम से निकाल लेना है। तो अभी बाकी के लिए आप देखिए इस तरह से जो बॉटल वगैरह होती है ना उससे भी आराम से आप जलेबियाँ निकाल सकते हैं। तो ये जलेबियाँ इस तरीके से हम सारी की सारी बना लेंगे। तो अब आप मुझे कमेंट करके बताओ कि आपने इतनी सरल जलेबियाँ बनाना कभी देखा था? नहीं देखा था तो फिर डेफिनेटली वीडियो को LIKE करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, फैमिलीज़ के साथ, और ट्राई ज़रूर करना, बहुत यम्मी बनती हैं। साथ में दही के साथ खाना पसंद करो तो दही के साथ खाओ, नहीं तो आराम से रबड़ी बना लो, वो भी बढ़िया लगेगी। ये देखिए एकदम क्रिस्पी बनी हुई है ना, ऐसी क्रिस्पी क्रिस्पी सारी जलेबी आपकी बनकर के तैयार होंगी। ये थोड़ा ठंडा हो गया था, मैंने हल्का सा फिर से गर्म किया और इसके बाद इसमें हम ये जो जलेबी है ना वो डाल देंगे। बस 30 सेकंड या 40 सेकंड के लिए आपको इस जलेबियों को इसके अंदर रखना है, तुरंत उलट पुलट करना है और इन्हें प्लेट से निकाल, प्लेट में निकाल लेना है। अब आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा परफेक्ट अंदर से जैसे होती है ना जालीदार खोखली खोखली सी, बिल्कुल वैसी ही बन करके तैयार हुई है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया बनी थी, एकदम रसीली। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपीज़ में, बाय बाय।